Hello friends, welcome to my YouTube channel Times Education. मेरा नाम है Nandani Singh. डिस्कस करेंगे आज के वीडियो में साइंस का Previous Year Paper को, जो कि 29 जून 2012 को हुआ था, और उसी से रिलेटेड थोड़े से टॉपिक को भी डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, नीचे कुछ रासायनिक प्रक्रियाएं दी गई हैं, जैसे लोहे पर जंग लगना, मोमबत्ती का जलना, श्वसन और प्रकाश संश्लेषण। तो इनमें से कौन सी दो धीमी दहन को दर्शाते हैं, हमें ये बताना है इसमें कि कौन सी दो ऐसी प्रोसेस हैं इसमें से कि जो धीमी दहन को दर्शा रहे हैं। तो इसका जो ऑप्शन है वो सेकंड ऑप्शन सही है, ए और सी। ए और सी। इसमें क्या होता है कि लोहे पर जंग लगना और श्वसन दोनों ही रासायनिक परिवर्तन है, क्योंकि इसमें क्या होता कि ये दोनों प्रक्रियाएं हैं, ये बहुत धीमे धीमे से धीरे धीरे जो है वो संपन्न होती हैं, इसीलिए इनको मंद दहन या धीमी दहन भी कहते हैं। लोहे पर जंग, लोहे में जंग लगने के लिए ऑक्सीजन और जल दोनों की उपस्थिति का होना अनिवार्य है। और जब खाद्य खाद्य जो पदार्थ होते हैं उनके अणु जो ब्लड में जो हम लोग लेते हैं, ब्लड की जो आपूर्ति के लिए ऑक्सीजन से संयोग करके हमें क्या प्रदान करते हैं, ऊर्जा प्रदान करते हैं। इसीलिए क्या है, श्वसन भी जो है वो एक मंद दहन कहलाती है। और इसमें जो सेकंड ऑप्शन है ए और सी, लोहे पर जंग लगना और श्वसन, ये दोनों ही धीमी दहन को दर्शाते हैं। तो इसका जो है ऑप्शन सेकंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका भित्ति वाला सबसे छोटा सजीव है। ऑप्शन है ईस्ट, शैवाल, साइनोबैक्टीरिया या जीवाणु। तो इसका जो ऑप्शन है फोर्थ ऑप्शन सही है, जीवाणु। इसमें जो कोशिका भित्ति वाला सबसे छोटा सजीव जो है वो जीवाणु ही है, क्योंकि कोश जो सेल वॉल होती है उसमें सेल वॉल जो हमारी है वो मुख्यतः सेलुलोज की बनी होती है। सेलुलोज क्या है, एक बहुत ही जटिल पदार्थ होता है और यह संरचनात्मक दृढ़ता हम लोगों को प्रदान करता है। तो सेल वॉल क्या है, प्लांट्स और फंजाई और बैक्टीरिया इनकी सेल्स को अपेक्षाकृत कम जो है वो बिना फटे बनाए हुए रखती है। तो इसीलिए क्या होता है कि जिस जीवाणु क्या है वो सेल वॉल वाला सबसे छोटा सजीव है। इसका जो है फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब सीएनजी या एलपीजी का पूर्ण दहन होता है तब उत्पाद बनते हैं। ऑप्शन है CO2 एवं H2O, सेकंड ऑप्शन है CO2, SO2 एवं H2O, थर्ड ऑप्शन है केवल CO2, फोर्थ ऑप्शन है CO2, CO एवं H H2O। तो इसका जो ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन सही है, सीएनजी और एलपीजी दोनों ही जो क्या है वो पूर्ण दहन करने पर क्या होती है, CO2 carbon dioxide और H2O जल बनाता है। तो सी सी एन जी मतलब में क्या होता है, संपीड़ित प्राकृतिक गैस है, जो एक ही प्रकार के हाइड्रोकार्बन होते हैं उनकी मिश्रित गैस है ये। इसमें क्या होता है, एट्टी टू नाइन्टी परसेंट जो होता है इसमें जो मीथेन सी एच फोर गैस होती है। और एलपीजी में क्या होता है कि ये प्रो, प्रोपेन, ब्यूटेन और पेंटेन जैसे हाइड्रोकार्बनों का मिश्रण है और इनका जो क्वथनांक है वो minus forty four degree centigrade होने की वजह से इस गैस को सिलेंडरों में हम लोग क्या करते हैं, भरा जा सकता है। तो इसका जो ऑप्शन है C O two plus H two O सही ऑप्शन है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान में आकलन हेतु विद्यार्थियों की डैश डैश की योग्यता के परीक्षण पर ज़्यादा बल दिया जाना चाहिए। ऑप्शन है मुक्त अंत वाले प्रश्नों के उत्तर देने, सेकंड ऑप्शन है अच्छे अधिगम, उच्च अधिगम के लिए पर्याप्त रूप से सक्षम होने, थर्ड ऑप्शन है विज्ञान के तत्व और सिद्धांतों को सही रूप से बताने, फोर्थ ऑप्शन है दैनिक जीवन के अपरिचित संकल्पनाओं को की समझ को व्यवहार में लाने। यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, ये बिहार हो गया है, व्यवहार में लाने। तो इसका जो ऑप्शन है इसका फोर्थ ऑप्शन सही है। दैनिक जीवन की जितनी भी अपरिचित संकल्पनाएं हैं उनकी समझ को क्या करेंगे हम लोग, व्यवहार में लाएंगे। तो विज्ञान में आकलन हेतु विद्यार्थियों के दैनिक जीवन में जितनी भी घटित होने वाली अपरिचित परिस्थितियां हैं, उनकी संकल्पनाएं हैं, उनको क्या करेंगे, समझ को उनकी व्यवहार में लाने की योग्यताओं के परीक्षण पर ज़्यादा बल दे दिया जाता है। तो विज्ञान के सिद्धांतों को विद्यार्थी के जीवन से संबंधित करके अधिगम कराने का प्रयास किया जाता है। तो इसका जो है वो फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊष्मीय मान की एसआई इकाई है। ऑप्शन है इसमें जूल प्रति किलोग्राम, किलो कैलोरी प्रति ग्राम या किलो जूल प्रति ग्राम या कैलोरी। तो इसका जो ऑप्शन है किलो जूल प्रति ग्राम जो है वो इसका सही ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन। किसी भी ईंधन का क्या होता है, एक किलोग्राम के पूर्ण दहन से प्राप्त ऊष्मा जो ऊर्जा की मात्रा है उसका क्या है, ऊष्मीय मान कहलाती है। तो ईंधन के ऊष्मीय मान को किलो जूल, किलो जूल प्रति किलोग्राम में प्रदर्शित करते हैं। जैसे, जैसे लकड़ी का जो होता है वो ऊष्मीय मान सत्रह हज़ार किलो कैलोरी किलो जूल प्रति किलोग्राम होता है। और जैसे कोयला है, कोयला का जो होता है पच्चीस हज़ार, मिट्टी के तेल का पैंतालीस हज़ार, इस तरीके से क्या है ये उनके ऊष्मीय मान होते हैं। तो इसका जो ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शर्करा को अल्कोहल में परिवर्तित करने की प्रक्रिया डैश डैश के नाम से जानी जाती है। ऑप्शन है पाश्चरीकरण, जीवाणुनाशन, समाजीकरण या किण्वन। तो इसका जो ऑप्शन है फोर्थ ऑप्शन सही है, फर्मेंटेशन, किण्वन। शर्करा को अल्कोहल में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को क्या है, किण्वन के नाम से जान, जानते हैं। और जटिल कार्बनों के सूक्ष्म जीवों या सूक्ष्म जीवों से रहित जटिल नाइट्रोजनी पदार्थ जो होते हैं उनके द्वारा क्या होता है कि मंद गति से अपघटित होकर वो सरल यौगिकों में परिवर्तित होने की क्रिया होती है। तो ये क्या है, सूक्ष्म जीव या जटिल नाइट्रोजनी जितने भी पदार्थ होते हैं तो वो किण्वन करते हैं। और जैसे गन्ने, जैसे जो गन्ना होता है उसकी शक्कर की किण्वन करते हैं हम, उसका सम, समीकरण ये इस, तर, इस तरीके से होता है, six C six H twelve O six reaction two C two H five O H plus two C O two.
तो ये क्या है कि जो गन्ने से हम लोग शक्कर प्राप्त करते हैं उसकी फर्मेंटेशन की ये समीकरण है। इसका जो है फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान शिक्षण की परियोजना पद्धति की एक मुख्य सीमा यह है कि ज्ञान को क्रमिक रूप से अर्जित नहीं किया जा सकता। विभिन्न विषयों में संस्कृत के एकीकरण को किताब किया जा सकता है। थर्ड ऑप्शन है, विद्यार्थी को अधिक यहाँ पे अधिक मात्रा में मानसिक और शारीरिक कार्य करना पड़ता है। यह एक मनोवैज्ञानिक पद्धति। तो इसका जो ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन सही है। परियोजना पद्धति के जो जन्मदाता हैं वो सर विलियम किलपैट्रिक हैं और उन्होंने क्या किया था, इस विधि में जितने भी विद्यार्थी होते हैं अगर उनको कोई समस्या है उनके समाधान के लिए किसी उचित प्रोजेक्ट को अपने हाथ में लेते हैं तथा योजनाबद्ध जो उसको कार्य है उसको एक सीक्वेंस में और अच्छे तरीके से करके उसे पूरा करने का प्रयत्न भी करते हैं। तो परियोजना पर काम करते हुए करते समय उन्हें जिस प्रकार के ज्ञान की आवश्यकता होती है वह उसी समय अर्जित कर लिया जाता है। यह क्या है, जॉन डीवी के व्यवहारवाद पर भी आधारित है। इस पद्धति की प्रमुख जो सीमा है वो है कि यह विद्यार्थी की अधिगम कठिनाई वाले क्षेत्रों का निदान करती है। तो इसका जो है थर्ड ऑप्शन, सॉरी ये थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान में योग योगात्मक आकलन को डैश डैश पर बल देना चाहिए। ऑप्शन है अवलोकन कौशलों का आकलन करने, सेकंड ऑप्शन है विद्यार्थियों के अधिगम कठिनाइयों वाले क्षेत्रों का निदान करने, थर्ड ऑप्शन है मुख्य रूप से प्रायोगिक कौशलों का परीक्षण करने, फोर्थ ऑप्शन है महत्वपूर्ण सैद्धांतिक कल्पनाओं का परीक्षण करने। इसका जो है वो सेकंड ऑप्शन सही है, विद्यार्थियों के अधिगम कठिनाई वाले क्षेत्रों का निदान हम लोगों को करना चाहिए। ए, कोई बालक अगर एक विशेष प्रकार की कोई गलती करता है तो वो गलती क्यों कर, लगातार जो वो गलती है वो ऐसी क्यों कर रहा है, तो यह जो जानना होता है वो बहुत कठिन होता है। तो क्योंकि प्रत्येक बच्चे जो होते हैं उनका मस्तिष्क अलग तरीके से कार्य करता है। तो बालक की विज्ञान विषय में कमजोरी एवं कठिनाइयाँ और उस कठिनाई की प्रकृति क्या है, क्या उसका नेचर है, या कठिनाइयों का पता चल जाने पर हम उस कमजोरी और कठिनाइयों के कारणों का क्या है पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आहरी रेशे इनमें से कौन से हैं? कोलेजन, कोलेजन रेशों से बनते हैं, प्रोटीन से बनते हैं, रुक्षांश भी कहलाते हैं, या सेलुलोज और प्रोटीन से बनते हैं। तो इसका ऑप्शन जो है वो थर्ड ऑप्शन सही है, रुक्षांश भी कहलाते हैं। जितने भी संतुलित आहार हैं वो मुख्य पोषक उनमें क्या होते हैं? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण। इसके अतिरिक्त हमारे आहार में आहरी रेशे तथा जल भी शामिल होता है। आहरी रेशे रुक्षांश के नाम से भी जाने जाते हैं। हमारे भोजन में रुक्षांश की पूर्ति जो है वो मुख्यतः प्लांट प्रोडक्ट से ही होती है। जितने भी रुक्षांश हैं उनके मुख्य स्रोत जो हैं वो साबुत खाद्यान्न, जैसे कोई खाया हमने दाल, आलू, ताज़े फल और सब्जियां भी हैं। रुक्षांश बिना पचे भोजन को बाहर निकालने में हमारे शरीर की सहायता करता है। तो इसका जो ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु की कंपनों की आवृत्ति घटती है और उसका आयाम बढ़ता है, तब क्या होगा? तारत्व बढ़ता है लेकिन प्रबलता घटती है। सेकंड है तारत्व घटता है लेकिन प्रबलता बढ़ती है। थर्ड ऑप्शन है उत्पादित ध्वनि की का और तारत्व प्रबलता दोनों घटते हैं, उत्पादित ध्वनि और तारत्व प्रबलता दोनों बढ़ते हैं। तो इसका जो ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन सही है। जो, जो ध्वनि प्रोड्यूस हो रही है और जो तारत्व है उसकी जो प्रबलता है वो क्या है, दोनों घट रहे हैं। तो इसमें क्या होता है कि ध्वनि की जो प्रबलता है उसके आयाम पर निर्भर करती है। जब किसी कोई कंपित वस्तु है वो आयाम उसका जब अधिक होता है तो उसके द्वारा उत्पन्न ध्वनि प्रबल होती है। जब आयाम छोटा होता है तो ध्वनि भी मंद होगी। ध्वनि का तारत्व उसकी क्या है, आवृत्ति पर निर्भर करेगा। यदि कंपन की आवृत्ति अधिक है तो ध्वनि तीखी और अधिक तारत्व की होगी, और तथा कंपन की आवृत्ति कम होने पर ध्वनि जो होगी कम तारत्व की होगी। तो इसका जो ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित मानव निर्मित रेशों में से कौन सा कृत्रिम रेशा कहलाता है? एक्रेलिक, पॉलिएस्टर, नायलॉन या रेयॉन। इसका जो ऑप्शन है फोर्थ ऑप्शन सही है, रेयॉन जो है, रेयॉन को छोड़कर क्या है अन्य सभी मानव निर्मित रेशे हैं। रेयॉन प्राकृतिक स्रोत काष्ठ लुगदी से प्राप्त किया जाता है। यह एक मानव निर्मित रेशा है और यह जो रेशा है वो रेशम से सस्ता होता है, परंतु इसमें रे, रेशम जो है रेशों के समान बुना जा सकता है। तो इसका जो है फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान शिक्षण में रचनावाद उपागम डैश डैश की ओर संकेत करता है। ऑप्शन है विद्यार्थियों को अधिक से अधिक पठन सामग्री उपलब्ध कराने। सेकंड ऑप्शन है कमजोर विद्यार्थियों को अतिरिक्त शैक्षणिक सहायता उपलब्ध कराने। थर्ड ऑप्शन है समस्या समाधान में विभिन्न गणितीय सूत्रों का अनुप्रयोग कराने। फोर्थ ऑप्शन है विद्यार्थियों को अनुभाविक अधिगम उपलब्ध कराने। इसका जो ऑप्शन है वो फोर्थ ऑप्शन सही है, विद्यार्थियों को अनुभाविक अधिगम उपलब्ध कराने। इसमें क्या होता है, विज्ञान शिक्षण में रचनावाद उपागम विद्यार्थियों को अनुभाविक अधिगम उपलब्ध कराने की ओर संकेत करते हैं। तो इसका फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह गैस जो रक्त में कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है जिससे दम घुटता है। ऑप्शन है carbon monoxide, nitrogen, carbon dioxide या क्लोरोफ्लोरोकार्बन। इसका जो ऑप्शन है कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो हीमोग्लोबिन के साथ क्रिया करके कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनाती है, जिससे हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को टिश्यू तक नहीं पहुंच पाता, जिससे दम घुटने लगता है। और इससे क्या होता है कि मनुष्य के लिए नुकसानदायक भी होता है, क्योंकि प्लांट्स में हीमोग्लोबिन नहीं होता है, जिस कारण कार्बन मोनोऑक्साइड पौधों के लिए नुकसानदायक नहीं होता है। ऑप्शन जो है इसका ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन इसके दिए गए हैं, भूकंपी तरंगों का रिकॉर्ड भूकंप लेखी कहलाता है। सेकंड है, भूकंप लेखी भूकंप अभिलेख जैसे सिस्मोग्राफ का रिकॉर्ड रखता है। रिक्टर पैमाने रेखिक नहीं बल्कि लघुगणकीय हैं। फोर्थ है, भूकंप तरंगें केंद्र से उत्पन्न होती हैं। इसका जो ऑप्शन है उसमें पूछा गया कथन सही नहीं है, तो इसका जो वो सेकंड ऑप्शन सही है, भूकंप लेखी भूकंप अभिलेख का रिकॉर्ड जो वो है रखता है। भूकंप तरंग जो होती हैं उसका जो सिस्मोग्राफ नामक उपकरण है उसके द्वारा रिकॉर्ड किया जाता है। यह उपकरण मात्र कंपायन के लिए होता है, लोलक टाइप का होता है, तो जो भूकंप आने पर कंपन करने लगता है। इस इस तंत्र के साथ क्या होता है, एक पेन जुड़ा रहता है। यह पेन इसके नीचे गति करने वाले कागज़ की पट्टी पर भूकंपी तरंगों को रिकॉर्ड करता है। तो इन तरंगों का अध्ययन करके भूकंप की तीव्रता ज्ञात की जाती है। ठीक है, तो इसका जो है सेकंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विज्ञान में रूपात्मक आकलन की मुख्य विशेषता है? ऑप्शन इसमें दिया गया है, इसका उद्देश्य है विद्यार्थियों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना। सेकंड है, इसका उद्देश्य है प्रायोगिक कौशलों को समुन्नत करना। थर्ड ऑप्शन है, यह वर्ष के अंत में आयोजित किया जाता है। फोर्थ ऑप्शन है, यह अपनी प्रकृति में निदानात्मक है। तो इसका जो ऑप्शन है वो फोर्थ ऑप्शन सही है, यह अपनी प्रकृति में क्या है, निदानात्मक है। इसका जो है फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान शिक्षण में परियोजना पद्धति के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त है। ऑप्शन दिए गए हैं, विद्यार्थियों के तर्कणा कौशल को धारण करने, कार्य करने की वैज्ञानिक पद्धति को बढ़ावा देने। थर्ड ऑप्शन है, विज्ञान में आधारभूत संरचनाओं की समझ को बढ़ावा देने। फोर्थ ऑप्शन है, विद्यार्थियों के अंक संबंधी उनकी योग्यताओं को समुन्नत करने। तो इसका जो ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा, कार्य करने की वैज्ञानिक पद्धति को बढ़ावा देने। इसमें क्या होता है, जो सबसे ज़्यादा उपयुक्त जो ऑप्शन है यही है, कार्य करने की वैज्ञानिक पद्धति को बढ़ावा देने। इस विधि के जो जन्मदाता हैं वो sir William sir William Kilpatrick Kilpatrick हैं। और यह परियोजना जो है वो निम्न सिद्धांतों पर कार्य करती है, जैसे करके सीखना, जीवन से सीखना या फिर विद्यार्थियों के सहयोग तथा साहचर्य द्वारा सीखना। तो यह पद्धति जो है वो प्राथमिक कक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होती है और जो छोटे छोटे समूह होते हैं वो अच्छी तरह से इसमें कार्य भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिग सॉरी विज्ञान में डैश डैश के लिए प्रायोगिक कक्षा प्रायोगिक कार्य पर बल दिया जा सकता है। तो ऑप्शन दिए गए हैं, विद्यार्थियों की समय पाबंदी और अनियमितता की सही तरीके सही तरी सही जो है सही से जांच सॉरी सही से जांच करना। नेक्स्ट है, सैद्धांतिक संकल्पना की सत्यता की जांच करने में विद्यार्थी की सहायता करना। थर्ड, विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त किए गए अंकों के प्रतिशत में सुधार करने। फोर्थ है, लिखित रिकॉर्ड कर, रखने की आदत का विकास करने में विद्यार्थियों की सहायता करने। इसका जो है वो सेकंड ऑप्शन सही है, विज्ञान में सैद्धांतिक संकल्पना की सत्यता की जांच करने में विद्यार्थियों की सहायता करने के लिए ही क्या है प्रायोगिक कार्य पर बल दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है? इसमें जो है ऑप्शन दिए गए हैं, महत्वपूर्ण तथ्यों तथा सूत्र सीखना, और सेकंड है, अध्याय के अंत में दिए गए अवयवों को हल करने में निपुणता विकसित करना। फोर्थ ऑप्शन दिया, थर्ड ऑप्शन है तार्किक चिंतन को बढ़ावा देना। फोर्थ ऑप्शन है वैज्ञानिकों के नाम और वैज्ञानिक खोजों को याद करना। तो इसका जो है थर्ड ऑप्शन सही है, तार्किक चिंतन को बढ़ावा देना। उच्च प्राथमिक स्तर पर क्या होता है, विज्ञान शिक्षण के मुख्य उद्देश्य जो होते हैं वो विद्यार्थियों में दैनिक जीवन संबंधी समस्याओं को हल करने में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करना और विद्यार्थी की तार्किक एवं मानसिक शक्तियों का विकास करना। तो क्या है, तार्किक चिंतन को बढ़ावा देना, यही जो है हमारे विज्ञान शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिजैविक डैश डैश के उपचार में प्रभावी इन्फ्लुएंजा, हेपेटाइटिस ए, डेंगू बुखार और हैजा। तो इसका जो ऑप्शन है वो हैजा सही है, फोर्थ ऑप्शन सही है। हैजा एक प्रकार का क्या है, संक्रामक रोग है जो विब्रियो कॉलेरी नामक जीवाणु से होता है। विब्रियो कॉलेरी नामक जो है जीवाणु से होता है और मक्खियों द्वारा फैलता है। इसके उपचार में मरीज को प्रतिजैविक मतलब एंटीबायोटिक देना चाहिए। तो पीने के पानी को क्लोरोजन से मतलब जो क्या है ट्रीटमेंट करेंगे पानी का, फिर उसके बाद क्या है पीने का पानी हम उसको ऐसे देंगे। तो इसका जो फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमतौर पर खाद्य सामग्री को रखने के लिए पैट पीईटी बोतलों द्वारा, बोतलों और जारों का प्रयोग किया जाता है। तो पैट डैश डैश का सुपरिचित प्रकार है, मतलब जो पैट है वो किसका सुपरिचित प्रकार है, रेयॉन का, पॉलीएमाइड का, पॉलीएस्टर का या एक्रेलिक का। तो इसका जो ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन सही है, पॉलीएस्टर। आमतौर पर क्या होता है, खाद्य सामग्री को जब हम रखते हैं तो उसके लिए हम पैट बोतलों और जारों का यूज़ करते हैं। तो पैट एक बहुत ही अच्छा जो किसका है, पॉलीएस्टर का जो है वो बना हुआ था। पॉलीएस्टर, पॉली प्लस एस्टर, मतलब अगर वास्तव में इसको देखा जाए एक रसायन है जो एस्टर कहलाता है, इसकी जो इकाइयों की पुनरावृत्ति से बनता है एस्टर, और वे रसायन होते हैं जो फलों की उनकी गंध प्रदान मतलब में करते हैं। तो इसका जो ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब धात्विक चालक में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो चालक में उत्पादित ऊष्मा की मात्रा इसके डैश डैश पर निर्भर करती है। तो इसका जो ऑप्शन है दिए गए हैं इसमें पदार्थ और मोटाई, पदार्थ लंबाई और मोटाई, पदार्थ और लंबाई, लंबाई और मोटाई। तो इसका जो ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन सही है, पदार्थ फिर कॉमा लंबाई और मोटाई। जब धात्विक चालक में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो चालक में उत्पादित जो ऊष्मा एच है और चालक के प्रतिरोध उस पर निर्भर करती है। तो चालक का प्रतिरोध क्या होता है, R is equal to rho upon लंबाई अपॉन ए। तो पी जो यहाँ पे है वो चालक का विशिष्ट प्रतिरोध है जो चालक के पदार्थ पर निर्भर करता है, तथा जो एल है वो चालक की लंबाई है और ए है वो चालक की अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है। तो इसका जो ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों की सुचारू क्रिया के लिए डैश डैश खनिजों की पर्याप्त मात्रा में आवश्यक होती है। ऑप्शन दिए गए हैं आयोडीन और फ्लोरीन, लोहे और आयोडीन, थर्ड ऑप्शन है लोह और कैल्शियम, फोर्थ ऑप्शन है सोडियम और पोटेशियम। तो इसका जो ऑप्शन है वो थर्ड ऑप्शन सही है, लोह और कैल्शियम।
मांसपेशियों की सुचारू क्रिया के लिए जो है वो लोह और कैल्शियम जो है खनिज की पर्याप्त मात्रा में आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में उपस्थित गैस है जो पौधा घर प्रभाव का कारण है। ऑप्शन दिए गए हैं मैथेन, जलवाष्प, कार्बन डाइऑक्साइड। सेकंड है carbon dioxide, oxygen, nitrogen. Third है carbon dioxide, sulphur dioxide, methane. Fourth है नाइट्रस ऑक्साइड, ऑक्सीजन, जलवाष्प। तो इसका जो ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन सही है, मैथेन, जलवाष्प और कार्बन डाइऑक्साइड। पृथ्वी पर जो पड़ने वाले सूर्य का जो रेडिएशंस होती हैं उसका कुछ भाग क्या है पृथ्वी द्वारा क्या होता है एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, तो और उसका कुछ भाग जो है वो परावर्तित होकर अंतरिक्ष में वापस लौट जाता है। परंतु वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ रही है वो इसको परावर्तित होने से रोक लेती है। जब वो रोक लेती है तो इसके कारण क्या होता है पृथ्वी का तापमान जो है वो निरंतर बढ़ता जा रहा है। तो यह जो प्रभाव है यहाँ पे पौधा घर से मतलब ग्रीन हाउस से है, ग्रीन हाउस बोलते हैं इसको। तो इससे क्या है ग्रीन हाउस जो है उसका जो इफेक्ट जो है वो भी बढ़ रहा है। तो मैथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प जो है वो इसके लिए क्या है उत्तरदायी है। तो इसका जो है फर्स्ट ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कार्बन डाइऑक्साइड ताज़े चूने के पानी के विलयन से में से गुजरती है तो चूने का पानी दूधिया हो जाता है। तो चूने के पानी का दूधियापन डैश डैश के कारण दिखाई देता है। ऑप्शन है विलेशील कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति। सेकंड ऑप्शन है चूने के पानी में चूने के कारण दूध का थक्का जम जाना। थर्ड ऑप्शन है चूने के पानी में उपस्थित अपद्रव्य या उसकी मतलब गंदगी। फोर्थ ऑप्शन है अविलेशील कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति। तो इसका जो ऑप्शन है वो फर्स्ट ऑप्शन सही है, विलेशील कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति। क्या होता है कि जब कार्बन डाइऑक्साइड को ताज़े चूने के पानी में हम लोग उससे विलयन से उसको ट्रीट करते हैं, मतलब उससे गुजारा जाता है उसको, तो चूने का पानी का रंग क्या हो जाता है वो दूधिया हो जाता है। तो चूने के पानी का दूधियापन जो है वो विलेशील जो होता है कैल्शियम कार्बोनेट की उपस्थिति के कारण ही होता है। यहाँ पे एक रिएक्शन होती है जैसे सी ओ टू, ये carbon dioxide plus C A O H का होल ट्वाइस, ये चूने का पानी है, इसको हम ट्रीट करेंगे तो क्या बनेगा C A C O three calcium carbonate बन जाएगा और जो वाटर है वो बाहर निकल जाएगा, एच टू ए जो है वो बाहर निकल जाएगा। तो इसका जो ऑप्शन है वो फर्स्ट ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्यार्थियों में वैज्ञानिक कौशलों के विकास के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त है? ऑप्शन इसमें है विज्ञान ओलंपियाड का आयोजन करना, सेकंड ऑप्शन है प्रयोगशाला कार्य निष्पादित करना, थर्ड ऑप्शन है विज्ञान प्रश्नोत्तरी का आयोजन करना, फोर्थ ऑप्शन है क्षेत्र भ्रमण का आयोजन करना। तो इसका जो ऑप्शन है वो सेकंड ऑप्शन सही है, प्रयोगशाला कार्य निष्पादित करना। प्रयोगशाला कार्य निष्पादित करने से क्या होगा, विद्यार्थियों में वैज्ञानिक कौशलों का जो है वो विकास होगा। इसके माध्यम से जो विद्यार्थी हैं वो विज्ञान से जुड़े सिद्धांतों को अपनी जो रियल लाइफ में उसको जोड़कर सीख सकते हैं। तो इसका जो ऑप्शन है सेकंड ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विज्ञान शिक्षिका शिक्षार्थियों द्वारा परिक्रमण कौशलों के अर्जन पर ज़्यादा ध्यान केंद्रित करना चाहती है, उसे निम्नलिखित में से कौन से शिक्षण पद्धति संयोजन की को प्राथमिकता देनी चाहिए ताकि वह अपने उद्देश्य को प्राप्त कर सके। ऑप्शन है परियोजना कम करना चाहिए, प्रयोगशाला पद्धति ज़्यादा, व्याख्यान कम करना चाहिए, निर्देशन पद्धति ज़्यादा, दत्तकार कम होना चाहिए, प्रश्न पद्धति ज़्यादा होनी चाहिए, या व्याख्यान कम होना चाहिए तो चर्चा पद्धति ज़्यादा होनी चाहिए। तो इसका जो ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन सही है, परियोजना सॉरी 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 परियोजना जो है वो कम होनी चाहिए, प्रयोगशाला पद्धति ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि विज्ञान के शिक्षण के लिए यही सबसे ज़्यादा उपयुक्त विधि है। इस विधि के माध्यम से क्या होगी, शिक्षा शिक्षिका जो है वो शिक्षार्थियों को प्रक्रमण कौशलों के अर्जन पर ध्यान केंद्रित कर सकती है। फर्स्ट ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से शब्द समूह को राइजोबियम के साथ सही रूप में पहचाना जा सकता है? ऑप्शन है फलीदार पादपों की जड़ें, परजीवी, विलयशील, यहाँ पे विलयशील है, नाइट्रोजन यौगिक। सेकंड है फलीदार पादप, सहजीवी और तने की ग्रंथि। थर्ड ऑप्शन है जड़ों की ग्रंथि या घटपर्णी, नाइट्रोजन की कमी वाला मृदा। फोर्थ ऑप्शन है नाइट्रोजन स्थिरीकरण, जड़ों की ग्रंथियां, फलीदार पादप। तो इसका जो ऑप्शन है वो फोर्थ ऑप्शन सही है, नाइट्रोजन फिक्सेशन, जड़ों की जितनी भी जो रूट की ग्लैंड होती हैं वो, और जो फलीदार प्लांट्स हैं वो। तो कुछ जीवाणु जो होते हैं वो राइजोबियम कहलाते हैं। वायुमंडल नाइट्रोजन को क्या करती है, विलेय पदार्थों में परिवर्तित कर देती है। तो ये जड़ों की ग्रंथियाँ घटपर्णी जो पौधा होता है कीटभक्षी पौधा तथा नाइट्रोजन की कमी वाले मृदा में पाए जाते हैं। तो इसका जो ऑप्शन है वो फोर्थ ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रयोगशाला तापमापी जो थर्मामीटर है 55 डिग्री सेंटीग्रेड और 56 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच पांच छोटी विभाजन प्रदर्शित करता है। इसका तात्पर्य है कि तापमापी एक उचित रूप में पढ़ा जा सकता है। ऑप्शन दिए गए हैं 55.2 degree centigrade, 55.25 degree centigrade, 55.1 degree centigrade, 55.5 degree centigrade. तो इसका जो ऑप्शन है वो फर्स्ट ऑप्शन सही है, fifty sorry fifty five point two degree centigrade. इसमें क्या होता है, एक प्रयोगशाला जो होती है थर्मामीटर, उसमें 55 डिग्री सेंटीग्रेड और 56 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच क्या है, पांच छोटे विभाजन प्रदर्शित होते हैं। तब एक छोटे भाग का जो मान है one upon five degree centigrade अर्थात ज़ीरो पॉइंट टू डिग्री सेंटीग्रेड जो होता है वो होगा। इसका तात्पर्य यह है कि तापमापी जो है वो 55.2 डिग्री सेंटीग्रेड के रूप में जो है तक उचित रूप में हम इसको पढ़ सकते हैं। इसका जो ऑप्शन है फर्स्ट ऑप्शन सही है। तो ये थे साइंस के तीस क्वेश्चन, जो ये उनतीस जनवरी 2012 का जो है वो Previous Year Paper है। इसमें से आप देख सकते हैं कि पेडागॉजी है वो सबसे ज़्यादा आई है। इसमें कंटेंट के क्वेश्चन जो हैं वो भी ठीक ही हैं। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को like से subscribe कीजिए, कमेंट भी कीजिए, जो भी सजेशन हो वो कमेंट करके ज़रूर बताएं।
और एक बार फिर से कहना चाहेंगे कि पेडागॉजी पर मेन फोकस करते चलें, जो भी अपना CTET क्लियर करना चाहते हैं तो वो पेडागॉजी ज़रूर पढ़ें, वो बहुत ही हेल्पफुल है CTET के लिए। और all the best, thank you.